नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। जैसे कि साथियों, आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं, जिसका नाम क्या है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 है, जिसको हम RTE 2009 कहते हैं। शिक्षा व्यवस्था में जब कोई अमूलचूल परिवर्तन करना था, उसके या तो किसी अधिनियम के तहत या कोई कानून बनाकर या कोई नियम बनाकर वहाँ पर परिवर्तन किया जाता था, चाहे वह क्या हो, चाहे वह नई शिक्षा नीति हो। उसके बाद आपका कोठारी आयोग आया था सबसे पहले, उसके बाद नई शिक्षा नीति आई थी 1986 की, उसके बाद क्या आया था, एक 86 संविधान संशोधन हुआ था 2009 में, उसको संशोधित करके एक नया अधिनियम लागू किया गया था दो RTE 2009, ठीक है। ये कब आया, 2009 में आया, लेकिन 2005 में क्या आया था, NCF 2005 आया था। NCF 2005 के बाद जो भी जो बच्चे थे, बहुत से बच्चे ऐसे रह गए जिस जो विद्यालय जीवन से नहीं जुड़े थे, तो वहाँ पर क्या किया गया था, एक एट्टी सिक्स संविधान संशोधन दो हज़ार, दो हज़ार दो में हुआ था, तो उसको संशोधित करके, ठीक है, उसको संशोधित करके एक शिक्षा का अधिकार अधिनियम उसमें जोड़ा गया था, और वह जो आर्टिकल है जिसमें जोड़ा गया वह अनुच्छेद क्या है, इक्कीस ए है, इक्कीस ए के अंतर्गत जोड़ा गया था। यह जो संविधान संशोधन है, तो सबसे पहले जब कोई अधिनियम कहीं जो लागू होता है तो वह पहले राज्यसभा में फिर लोकसभा में पारित होता है। तो बीस जुलाई, 20 जुलाई 2009 को यह राज्यसभा में पारित हुआ, उसके बाद 4 अगस्त 2009 को यह किस कहाँ हुआ था, लोकसभा में पारित हुआ। पारित होने के बाद यह जो अधिनियम लागू किया गया, तो कब, पहली बात जो संविधान संशोधन है वह कौन सा है, छियासी बा, ठीक है, 86 संविधान संशोधन जो 2002 में हुआ था उसको संशोधित करके कब संशोधित हुआ भाई, 2009 में संशोधित हुआ है। उसके अंतर्गत क्या रखा गया, शिक्षा का अधिकार अधिनियम आपका जोड़ा गया है। तो साथियों शिक्षा का अधिकार अधिनियम सबसे पहली बात कब आया, तो 4 अगस्त 2009 को आया। जो संविधान संशोधन है वह कौन सा संविधान संशोधन के अंतर्गत संशोधित किया गया, तो छियासी बात जो संविधान संशोधन था उसको, लेकिन इसका जो नाम क्या है, वह नाम है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। RTE 2009 में यह कहा गया जो भी वंचित विद्यालय से, जो विद्यालय से वंचित जो बच्चे हैं उनको स्कूली जीवन से जोड़ना, उनको विद्यालय जीवन से जोड़ना की बात कही गई है। तो उसमें एक नियम रखा गया कि जो 6 से 14 वर्ष के बच्चे हैं, बाकी जो विकलांग बच्चे हैं उनको, उनके लिए एज रखी गई थी मैक्सिमम 18 वर्ष, ठीक है। बाकी जो सामान्य है, सामान्य आपकी क्या रखी गई, 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको कैसी शिक्षा प्रोवाइड कराना, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान कराना, ठीक है। ये बात इतनी हो गई यहाँ तक, क्योंकि जो आपको शिक्षा का अधिकार अधिनियम आपका 2009 में आया था, लेकिन जो आर्टिकल जिसके अंतर्गत रखा गया है वह अनुच्छेद 21 ए है, जिसका मुख्य उद्देश्य यही है, जो कहता क्या है कि 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको क्या करना, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना। पहली बा, बात आपको इतनी क्लियर आ गई होगी।
यह लागू कब किया गया था? तो साथियों RTE 2009 जो है वह साथियों 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया था पूरे देश में। पूरे देश में यह कब लागू किया गया? 1 अप्रैल 2010 को क्या किया गया था, लागू किया गया था। अब इसका जो मुख्य उद्देश्य है वह क्या है? छात्र को विद्यालय जीवन से वंचित ना रह पाए, कोई भी छात्र स्कूली जीवन से वंचित ना रह पाए, इसके लिए RTE 2009 आपका एक्ट आया है, जो कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 आपका पारित किया गया था। यह लागू कब किया गया था? 1 अप्रैल 2010 को। यह कब आया? 4 अगस्त 2009 को। लेकिन सबसे पहले जो राज्यसभा में कब हुआ पारित? तो 20 जुलाई 2009 को। लोकसभा में 4 अगस्त 2009 को। ठीक है, इसके अंतर्गत क्या क्या गया? निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया था। किसके अंतर्गत रखा गया? अनुच्छेद इक्कीस ए के अंतर्गत रखा गया। नाम इसका क्या है? शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 इसका नाम है। ठीक है, अब बात करते हैं लागू कब हुआ, आपके सामने है 1 अप्रैल 2010 को यह लागू हुआ। इस छात्र को स्कूली जीवन से वंचित ना किया जाए या जो बच्चे हैं उनको विद्यालय जीवन से जोड़ना। ठीक है, लेकिन जो स्कूल हैं वह कैसे होने चाहिए? जो भी जो भी प्राइमरी विद्यालय हैं वह, ठीक है, वह वह किसी भी गांव से 1 किलोमीटर के अंदर होने चाहिए, वह प्राइमरी है। लेकिन जो जूनियर स्तर के हैं वह आपके 3 किलोमीटर के अंतर्गत एक जूनियर स्कूल होना चाहिए। यह क्या था, इसका लक्ष्य था कि प्राइमरी के लिए 1 किलोमीटर के अंदर, लेकिन जूनियर के लिए 3 किलोमीटर के अंदर। अब बात आता है कि पहाड़ी जो क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र में प्राइमरी स्कूल आपका प्रत्येक 3 किलोमीटर के अंदर होना चाहिए, लेकिन जूनियर क्या है, 5 किलोमीटर के अंतर्गत होना चाहिए। ये इसकी कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। 3 किलोमीटर आपके क्या वो प्राइमरी के लिए और जूनियर के लिए 5 किलोमीटर, ठीक है, जैसे जूनियर पी से आपका प्राइमरी हो जाएगा। इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब जब शिक्षक की बात आती है तो शिक्षक के आपको सबको पता है कि प्राइमरी के लिए एक अनुपात तीस, एक शिक्षक को कितने बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी दी जाती है, 30 बच्चों की। जूनियर के लिए 1 से 35, ठीक है, लेकिन 1 से 40 भी इसका रेशियो कहीं कहीं मिल जाएगा। जो एक सप्ताह की बात करते हैं, एक सप्ताह में जो शिक्षक है, जो प्राइमरी स्कूल का शिक्षक है, उसको कितने घंटे शिक्षा कार्य अनिवार्य है उसके लिए 45 घंटे, 45 आवर क्या है अनिवार्य है किसके लिए, जो एक प्राइमरी स्कूल के लिए 45 घंटे अनिवार्य है। एक शिक्षक को जो शिक्षण कार्य इतना क्या है घंटे क्या है अनिवार्य किया गया है। ठीक है, एक शिक्षक का शिक्षण कार्य अनिवार्य किया गया कितने घंटे, 45 घंटे। आपको यहाँ तक क्लियर होगा। लेकिन शिक्षा का जो व्यय है, अब आती है खर्चे की बात आती है, तो इसमें एक, एक पॉइंट खर्चे को भी लेकर दिया गया था कि शिक्षा जो है वह किसकी सूची में आती है, समवर्ती सूची में आती है। ठीक है, शिक्षा जो है वह सूची बात करते हैं तो समवर्ती सूची में आती है, जहाँ पर 65% जो है केंद्र व्यय करेगा और जहाँ पर 25% आपका राज्य सरकार आपके व्यय करेगी। RTE 2009 की बात हम कर रहे हैं यहाँ पे। अब कुछ जैसे कि प्रावधान है, ये सभी बहुत से नियम है, लेकिन कुछ आपके लिए जो महत्वपूर्ण थे वह यह था। लेकिन RTE act 2009 में कुल 7 अध्याय हैं।
बाकी इसमें बहुत सी बातें इसमें दी गई हैं, लेकिन हमारे लिए जो महत्वपूर्ण है इसमें जो बातें दी गई हैं कि इसके अंतर्गत जिन्होंने इस अधिनियम का पालन नहीं किया तो बहुत सा जुर्माना को लेकर इसमें बात कही गई है। भाई हमारे लिए नहीं, हमारे जो सिलेबस है, हमारे एग्जाम को लेकर जो बातें हैं उनके लिए कब लागू हुआ है, कौन सा संविधान संशोधन को संशोधित किया गया था, अनुच्छेद कौन सा है, फिर इसमें क्या कहा गया, 6 से 14 वर्ष के बच्चे इसके अनिवार्य हैं। यह कब लागू किया गया था, 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया था। 1 किलोमीटर के अंदर कितना है, प्राइमरी होना चाहिए, लेकिन 3 किलोमीटर में जूनियर, पहाड़ी क्षेत्र में यही 3 और 5 हो जाता है। ठीक है, अध्यापक है, अध्यापक को एक सप्ताह में कितने घंटे, 45 घंटे का एक जो शिक्षण कार्य उनके लिए अनिवार्य है। अब इसी में RTE act 2009 में कुछ अध्याय दिए गए हैं जो कि महत्वपूर्ण है। तो कुल 7 अध्याय की बात की गई है, जहां पर पहला जो है प्रारंभिक की बात की गई है। जब कोई शुरुआत होगी, जब, जब यह अधिनियम बना था तो इसकी शुरुआत होगी, क्या क्या चीज़ें इसकी प्रारंभिक प्रारंभिकता है उसको लेकर। दूसरे में क्या आया, बालक का शिक्षा का अधिकार। तो बालक का शिक्षा का अधिकार क्या है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की बात की गई है। जब इतनी बात होगी तब क्या है, जो समुचित व्यवस्था भी तो करनी पड़ेगी। तो स-, जो समुचित सरकार, स्थानीय प्राधिकारी जो उनके माता पिता के कुछ कर्तव्य हैं। अब जैसे कि बालक स्कूल जाता है तो ऐसा नहीं है कि उनके माता पिता के कर्तव्य ना हो, उनके माता पिता के जो कर्तव्य हैं उनकी बात की गई कि बालक को लेकर उनके जो कर्तव्य हैं उनके तीसरे अध्याय में बात की गई है। वहीं पर चौथे अध्याय में जो विद्यालय है और शिक्षक के जो कार्य के कर्तव्य हैं, पहले प्रारंभिक की बात की गई, फिर बालक की शिक्षा का अधिकार कैसा है जो आपके इसकी बात कर दी गई। फिर क्या बालक के जो माता पिता हैं उनका भी तो एक कर्तव्य है, दायित्व है बालक को पढ़ाने के लिए। जब वो दायित्व पूरा होगा तभी तो शिक्षक और जो शिक्षण कार्य है, शिक्षक द्वारा कराया गया जो शिक्षण कार्य है वह सुचारू रूप से चल पाएगा। फिर क्या आया, फिर कहा गया है कि जो विद्यालय और जो शिक्षण के कार्य हैं उनका जो शिक्षक का उनके अपने कर्तव्य हैं, वह कर्तव्यों का पालन करेंगे तो जो प्रारंभिक शिक्षा और पाठ्यक्रम की बात की गई। फिर उसके बाद शिक्षा अधिकार का संरक्षण, जब कोई नियम कानून बना है तो उनको संरक्षित करने का भी तो अधिकार है। फिर क्या प्रकीर्णन यानी विस्तार, एक कुल 7 अध्याय हैं। तो साथियों आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एक बार मैं साइड में हो जाता हूं तो मैं एक बार पुनः आपको क्लियर कर देता हूं कि जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 है, ठीक है, यह कब आया था, ये आपका 4 अगस्त 2009 में आया था। और यह लागू कब किया गया था, 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया था, ठीक है। लेकिन यह कौन सा संविधान संशोधन है, तो छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो, दो हज़ार दो का संशोधित रूप है, ठीक है, जो RTE 2009 है। इसमें 6 से 14 वर्ष के जो बालक हैं उनको निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया था, ठीक है। तो आगे बात की गई है कि 20 जुलाई 2009 को राज्यसभा में और 4 अगस्त 2009 को कहाँ लोकसभा पर पारित हुआ था। 1 अप्रैल 2010 को संपूर्ण भारत में RTE act 2009 लागू कर दिया गया था। भारत शिक्षा के अधिकार को लागू करने वाला विश्व का कौन सा देश है, 135वां देश है, 135 था, ठीक है। सबसे पहले ये कहाँ लागू किया गया था, राजस्थान में ये लागू किया गया था। राजस्थान विधानसभा ने अनिवार्य जो, अ, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2011 भी पारित किया गया था। ये सब बातें 6 से 14 वर्ष के बच्चे के लिए है, ठीक है। तो बाकी इसमें जो नीति निर्देशक तत्वों की बात करते हैं तो वहाँ में नीति निर्देशक तत्व के जो अनुच्छेद हैं तो उनमें 45 में, अनुच्छेद 45 में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का उल्लेख किया गया। जो नीति निर्देशक तत्व की बात करें तो अनुच्छेद कौन सा है, 45 है, ठीक है। मूल अधिकार की बात करें तो कौन सा, आर्टिकल 21 ए है। वहीं पर मूल कर्तव्य इक्यावन ए में के अंतर्गत ग्यारह, जो ग्यारहवां मूल कर्तव्य आपका जोड़ा गया था। आरटी 2009 में बहुत से इसमें तथ्य हैं, ठीक है। उन तथ्य पे ना जाते हुए हमको नहीं लगता उनसे पूछा जाएगा। तो आपको पता है कि तीस वन है, तीस बालकों पर एक आपका क्या है अध्यापक होगा, फिर जूनियर स्तर के लिए आपका क्या है पैंतीस पर एक है, ठीक है। तो ये सब इसमें दिए गए हैं। इसमें कुल सात अध्याय हैं, इसमें सात अध्याय हैं। प्रस्तावना जिसको प्रारंभिक हम कहते हैं, बालक का शिक्षा का अधिकार है दूसरा, या फिर इसको कह सकते हैं निःशुल्क एवं शिक्षा अनिवार्य शिक्षा है। तीसरा है केंद्र, राज्य या स्थानीय सरकार और अभिभावकों का दायित्व है। चौथा आपका क्या है, स्कूल और शिक्षा जो शिक्षक है और विद्यालय का दायित्व है। उसके बाद आता है पांचवा है प्रारंभिक शिक्षा का जो पाठ्यक्रम है उसके पाठ्यक्रम है। उसके बाद बाल अधिकार का उनका संरक्षण का नियम है। उसके बाद क्या है उसका अन्य उनकी बातें हैं या फिर उनका प्रकीर्णन उनका विस्तार में दिया गया है, ठीक है। ये सब हैं। उसके बावजूद भी इसमें कुछ 38 अनुच्छेद इसमें की बात की गई है। अनु, इसमें कुछ कुल जो अनुच्छेद की संख्या है इसके अंतर्गत वह कितनी है, अड़तीस है, जहाँ पर हमको नहीं लगता उनसे पूछा जाएगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी जो मैं आपको बता देते हैं। कुछ इसमें धाराएं भी हैं, जैसे इनमें एक धारा तीन है, उसके अंतर्गत वही है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा है। धारा दस है माता पिता संरक्षण कर्तव्य है। धारा तेरह में बालक से फीस नहीं ली जाएगी। धारा सत्रह दंड नहीं है। धारा पच्चीस है जो छात्र शिक्षक अनुपात की जो बात करता है, ठीक है। धारा तीस है जो प्रमाण पत्र की बात करेगा। धारा अट्ठाईस है शिक्षकों द्वारा जो जो प्राइवेट ट्यूशन होती है उन पर निषेध है। तो ये सब बातें इसके अंतर्गत आपको मिलेंगी। तो साथियों हमें उम्मीद है कि RTE 2009 आप सभी को बहुत अच्छे ढंग से क्लियर हो गया होगा, आप सभी ने इसको नोट भी कर लिया गया होगा। लेकिन यह एक चीज़ याद करें, कब लागू किया गया, कब आया, कब लागू किया गया, कौन सा संविधान संशोधन का जो संशोधित रूप है, कौन सा अनुच्छेद में दिया गया था, मूल कर्तव्य में नीति जो आपका नीति निर्देशक तत्व में कौन सा दिया गया है, वहीं पर इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, इसमें कुल कितने अध्याय हैं, इसमें कुल कितने अनुच्छेद हैं, वहीं पर एक किलोमीटर के अंदर प्राइमरी तीन जो आपको जूनियर ये भी सब हो जाएगा। इसका मुख्य क्या है, छात्र को स्कूली जीवन से वंचित ना किया जाए, और जो प्राइमरी स्कूल शिक्षक का जो शिक्षण अनिवार्य कितना है, पैंतालीस घंटे है। तो साथियों हमें उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ इसको अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए। Thanks for watching.